देखो देखो कौन आया कौन आया, शेर आया शेर आया। और जैसे ही यह नारा लगने लगा, Manish kashyap हजारों की भीड़ में पटना के सिविल कोर्ट में जोर जोर से दहाड़े मारकर रोने लगे। और दरअसल जब देखो देखो कौन आया, शेर आया शेर आया, और Manish kashyap ने जब यह नारा सुना और Manish kashyap के आंखों से टप टप आंसू निकलने लगे। हम तमाम बातें आपको बताने जा रहे हैं। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं Positive India. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो लोग ऑलरेडी कर चुके हैं उन सभी लोगों को सहृदय धन्यवाद। अब आते हैं मुद्दे पे। दरअसल सबसे पहले तो आपको खुशखबरी दे दे कि Manish kashyap को Manish kashyap पर तमिलनाडु में जितने भी केस हुए थे उन सभी केस में Manish kashyap को बेल मिल चुकी है। ये सबसे पहले Positive India आपको ये खबर दे रहा है कि Manish kashyap को तमिलनाडु के सभी केस में बेल मिल चुकी है और Manish kashyap को अब तमिलनाडु नहीं जाना पड़ेगा। Manish kashyap पर तमिलनाडु में अब बस एक ही मामला चल रहा है, वो एनएसए का, और एनएसए जो लगा हुआ है वो तमिलनाडु सरकार ने लगाया था। अब बस सिर्फ और सिर्फ तमिलनाडु में बस एक ही मामला चल रहा है। इस बात को आप लोग अब कंफर्म हो लीजिए कि Manish kashyap पर तमिलनाडु में जो भी केस दर्ज हुआ था उन सभी केस में Manish kashyap को बेल मिल चुका है और सिर्फ और सिर्फ एनएसए का एक लफड़ा लगा हुआ है। वहीं आपको बताते चले कि Manish kashyap को कल पटना के सिविल कोर्ट में पेश किया गया था और पटना के सिविल कोर्ट में जो पेश किया गया था उस मामले में आपको बताते चले कि आर्थिक अपराध इकाई ने चार केस Manish kashyap के ऊपर दर्ज कराए थे। इसी मामले में पटना के सिविल कोर्ट में Manish kashyap की पेशी हुई और Manish kashyap की पेशी जब हुई उससे पहले आपको बता दें कि Manish kashyap की पेशी जो हुई उसमें चार्जशीट आपको ईओयू दाखिल कर चुकी है। और इतना ही नहीं बल्कि Manish kashyap को पटना के सिविल कोर्ट ने बहुत बड़ी राहत दे दी और जज साहिबा ने आदेश दे दिया कि Manish kashyap पर अब तमिलनाडु में कोई भी मामला नहीं है, इसलिए Manish kashyap को तमिलनाडु नहीं भेजा जाएगा और Manish kashyap पर Bihar में जो मामले हैं इसीलिए Manish kashyap को Bihar में ही रखा जाएगा। अब थोड़ा सा आप क्रोनोलॉजी समझने की कोशिश कीजिए कि आखिर क्या कारण था कि Manish kashyap को Bihar आने नहीं दिया जा रहा था।
अब इसकी क्रोनोलॉजी आप थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा, क्योंकि सभी को पता था कि अगर Manish kashyap एक बार अगर Bihar आ गया तो वो फिर तमिलनाडु नहीं जाएगा और बस यही कारण था जिसके कारण Manish kashyap को Bihar नहीं आने दिया जा रहा था, क्योंकि पता था कि Manish kashyap को तमिलनाडु के सारे मामलों में बेल मिल चुकी है और तमिलनाडु में जब बेल मिल चुका है और Manish kashyap जब Bihar आएगा तो Bihar का कोर्ट ये आदेश जरूर जारी करेगा कि अब Manish kashyap पर जब कोई मामला ही तमिलनाडु में लंबित नहीं है और तमिलनाडु में उसे सारे केस में जब बेल मिल चुकी है, फिर उसे तमिलनाडु के जेल में रखने का औचित्य क्या है और उसे Bihar के ही जेल में रखा जाएगा। तो आप समझ लीजिए कि कितनी बड़ी साजिश रची गई थी और इतनी बड़ी साजिश जो कि लोग समझ तक नहीं पा रहे थे और यही कारण था जिस कारण Manish kashyap को बार-बार कोर्ट के आदेश देने के बावजूद भी Bihar नहीं लाया जा रहा था। और अब हम आपको कोर्ट के अंदर क्या हुआ और क्या सब मामला हुआ वो भी आपको हम बताने जा रहे हैं। उससे पहले आप जरा जान लीजिए कि ये जानकारी जो है Manish kashyap के वकील ने दी है और ये India टुडे से बातचीत के दौरान उन्होंने दी है। और India टुडे ग्रुप का कहना है कि Manish kashyap को तमिलनाडु के सभी मामलों में बेल मिल चुकी है और इसका खुलासा Manish kashyap के वकील ने किया है। वहीं आपको बताते चले कि दरअसल कोर्ट ने यह भी आदेश दे दिया है कि Manish kashyap पर एनएसए का सुनवाई भी अगर होगा तो उसकी सुनवाई Bihar से ही होगी और Bihar से ही Manish kashyap वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए उपस्थिति दर्ज कराएंगे, यानी कि सशरीर Manish kashyap को तमिलनाडु में पेश नहीं किया जाएगा। अगर सुनवाई भी अगर Manish kashyap की अगर तमिलनाडु में होती है तो उसके लिए Bihar के जेल से ही जहां पे भी Manish kashyap रहेंगे वहां से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ही सुनवाई होगी। वहीं आपको बताते चले कि कोर्ट ने आदेश दे दिया है कि जब तक Bihar में दर्ज मामलों में उन्हें बेल नहीं मिल जाता तब तक उन्हें हर परिस्थिति में Bihar ही रखना पड़ेगा और उन्हें पटना के बेऊर जेल में ही रखना है। वहीं आपको बताते चले कि दरअसल इन सभी मामलों में जो कि Manish kashyap पर Bihar में जो फर्जी वीडियो वायरल मामले में जो चल रहा है, इस मामले में भी Manish kashyap को बहुत जल्द बेल मिलेगी। और बहुत जल्द बेल मिलने की बात हम क्यों कह रहे हैं इसको भी जरा समझने की कोशिश कीजिए कि अगर किसी व्यक्ति पर अगर केस होता है और उस केस में अगर चार पाँच छः सात लोग हैं, यानी कि दो से ज़्यादा व्यक्ति अगर उस केस में आरोपी बनाए गए हैं और अगर किसी एक व्यक्ति को भी उस केस में अगर बेल मिल जाता है तो दूसरे व्यक्ति को भी आसानी से उसी ग्राउंड पर बेल मिल जाता है। आपको बताते चले कि इसी मामले में युवराज सिंह, वहीं एक जो Times of ayodhya वाले रवि भट्ट हैं, इन लोगों को भी और भी एक दो लोग हैं, इन सभी लोगों को लगभग तीन से चार लोगों को इसी मामले में बेल मिल चुकी है। इसीलिए Positive India आपको साफ-साफ कह रहा है कि दरअसल Manish kashyap को भी आने वाले महज कुछ दिनों में बहुत जल्द उन सभी लोगों को भी बेल मिलेगी।
वहीं आपको बताते चले कि Manish kashyap पर जो सुनवाई जो हुई है, ये चार मामले जो ईओयू ने दर्ज किए थे, उसमें आर्थिक अपराध इकाई के दो केस में पटना सिविल कोर्ट में पेशी हुई थी। उसमें जो मामला जो दर्ज हुआ है, बिहारी मजदूरों के पिटाई का फर्जी वीडियो तैयार करने का और गलत संदेश फैलाने के नियत से वायरल करने का मामला है। लेकिन एक चीज़ जो कानूनी बात जो है वो जरा सा हम आपको बताना चाहते हैं कि आर्थिक अपराध इकाई यानी कि ईओयू का काम होता है कि आर्थिक गड़बड़ी, अगर कोई आर्थिक लेन देन से अगर गड़बड़ी करती है तब उसकी जांच आर्थिक अपराध इकाई करती है। तो Manish kashyap पर अगर फर्जी वीडियो वायरल करने का मामला है, अगर दंगा भड़काने का मामला है, तो इसकी जांच आखिर आर्थिक अपराध इकाई कैसे कर रही है और आर्थिक अपराध इकाई ने चार-चार मामले कैसे दर्ज कर लिए, ये भी एक कहीं ना कहीं साजिश का हिस्सा नजर आ रहा है। क्योंकि इन सभी जनरल केसों की जांच जो है वो पुलिस करती है। आर्थिक अपराध इकाई, आर्थिक अपराध इकाई जो है आर्थिक गड़बड़ी, अगर पैसे के लेन देन में अगर कोई गड़बड़ी करते हैं या अगर आपके पास आय से ज़्यादा संपत्ति का पता चलता है तब उसकी जांच आर्थिक अपराध इकाई करती है। लेकिन आर्थिक अपराध इकाई का इसमें जांच करना कहीं ना कहीं साजिश की बू आ रही है। वहीं आपको बताते चले कि Manish kashyap की पटना के सिविल कोर्ट में जब पेशी हुई और उस दौरान Manish kashyap के हजारों ही नहीं लाखों की संख्या में समर्थक जमा हो गए। और आप सोच सकते हैं कि बेतिया में भी वही हुआ था कि हजारों की संख्या में लोग जमा हो गए थे, जबकि लोगों को पता तक नहीं था कि Manish kashyap आने वाले हैं। इसके बावजूद वहां पर लोग जुटे। लेकिन कल लोगों को पता था कि पटना में Manish kashyap की पेशी है और इस दौरान लाखों की संख्या में लोग जुट गए। और जब Manish kashyap सिविल कोर्ट से जब बाहर निकल रहे थे, इस दौरान जब नारा लगने लगा कि देखो देखो कौन आया, शेर आया शेर आया, और ये नारे जब लाखों की संख्या में लोग लगा रहे थे तो पटना का आसमान जो है पूरा का पूरा पटना Manish kashyap के नारों से गूंज रहा था। और Manish kashyap इन नारों को सुनकर भावुक हो जाते हैं, इमोशनल हो जाते हैं और वो रोने लगते हैं, फफक फफक के रोने लगते हैं। कोई भी व्यक्ति जो यहाँ पर रहता वो रोने लगता, क्योंकि काफ़ी दिनों के बाद आप कह सकते हैं कि 130 दिनों के बाद Manish kashyap को न्याय मिलता हुआ दिख रहा है। और अब इस बात की उम्मीद साफ तौर पर दिख रही है कि Manish kashyap अब बहुत जल्द जेल से बाहर निकलेंगे। वहीं सबसे अच्छी बात तो यह है कि Manish kashyap Bihar के जेल में रहेंगे, तमिलनाडु के जेल में थे तो सच्ची खबर निकल के बाहर आना काफ़ी मुश्किल होता था। लेकिन Manish kashyap अब Bihar के जेल में अगर रहेंगे तो Manish kashyap की जो भी हकीकत बात होगी वो जनता तक भी, उनके समर्थकों तक भी पहुंचेगी। इन सारे मुद्दों पर आपकी क्या राय है, आप क्या सोचते हैं, आप अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर दें। जुड़े रहें हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत, जय जय Bihar.